हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को Present Continuous Tense बताने जा रहा हूं और आज हम लोग Affirmative Sentences सीखेंगे। बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। तो दोस्तों आज का लेसन काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। दोस्तों जब काम वर्तमान समय में जारी रहता है तो उसे Present Continuous Tense में माना जाता है। प्रेजेंट का अर्थ होता है वर्तमान और कंटिन्यू से बनता है कंटिन्यूअस, इसका मतलब होता है जारी रहना। तो कुल मिलाकर हुआ Present Continuous Tense। दोस्तों हिंदी सेंटेंस में अंत में रहा है, रहे है, रही है रहता है तो हम लोग समझ जाते हैं कि यह Present Continuous Tense में है। लेकिन दोस्तों ग्रामेटिकली हमें यह समझना है कि वर्तमान समय में प्रेजेंट टाइम में काम जारी है, यानी काम होना बंद नहीं हुआ है। जैसे वह तुम्हारा इंतजार कर रहा है तो वह अभी भी तुम्हारा इंतजार कर रहा है, यानी कि काम जारी है। तो यह Present Continuous Tense में हुआ। तो दोस्तों सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार एम इज आर लगा देंगे। मैं आपको बता दूं कि आई के साथ सिर्फ एम लगता है, इसके अलावा सेकंड पर्सन you के साथ आपको आर यूज करना है। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर यानी कि ही सी it, कोई एक व्यक्ति या वस्तु के साथ आपको is use करना है, और एक से अधिक व्यक्ति या वस्तु या फिर वी और दे के साथ आपको आर यूज करना है। उसके बाद वर्ब में I N G form use करना है और फिर ऑब्जेक्ट लिखना है। ऑब्जेक्ट का अर्थ हुआ जैसे वह एक पुस्तक पढ़ रहा है तो यहाँ पर पुस्तक यानी बुक क्या है, ऑब्जेक्ट। जैसे वह मुझे पीट रहा है तो यहाँ पर मुझे क्या है, ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर है वह तुम्हारा इंतजार कर रहा है। इंतजार करना का वेट होता है और इसके साथ हमेशा ही फॉर यूज करते हैं। जैसे तुम्हारा इंतजार तो वेटिंग फॉर you, तो यहाँ पर हो जाएगा ही, और ही के साथ is use करेंगे, he is waiting for you, he is waiting for you. मैं नींद महसूस कर रहा हूं तो यहां पर लिखेंगे आई, आई के साथ एम यूज करना है, I am feeling sleepy, I am feeling sleepy. हम लोग ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं तो यहां पर लिखेंगे we are praying to God, we are praying to God. और दोस्तों आप लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense सीखने के लिए इसके पहले वाले वीडियोज को जरूर देखेंगे, मैंने बिल्कुल शुरू से बताया है। और दोस्तों आज का वीडियो पूरा जरूर देखेंगे, मैंने अलग-अलग सेंटेंसेस लिया है।
मैं अगले सप्ताह मुंबई जा रहा हूं। तो दोस्तों भविष्य को दिखाने के लिए भी Present Continuous Tense का यूज होता है। जैसे मैं अगले सप्ताह मुंबई जा रहा हूं, तो अगले सप्ताह जाऊंगा, यानी आने वाले वक्त में। तो भविष्य को दिखाने के लिए भी Present Continuous Tense का यूज होता है। मैं अगले सप्ताह मुंबई जा रहा हूं। I am going to Mumbai अगले सप्ताह, next week. I am going to Mumbai next week. पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, यानी कि एक से अधिक है, और पक्षी वही है जो मेरी आंखों के सामने है, तो आप द यूज कर सकते हैं उसे खास बनाने के लिए। तो यहां पर लिखेंगे the birds are flying in the sky. The birds are flying in the sky. वह एक स्वेटर बुन रही है, तो यहाँ पर है बुन रही है यानी कि फीमेल है, तो यहाँ पर सी यूज करेंगे। शी इज, बुनना का नीट होता है और इसमें I N G form use करेंगे तो डबल टी यहाँ पर हो जाएगा। She is knitting a sweater. She is knitting a sweater. बहुत सारे ऐसे वर्ब्स हैं जिनमें I N G use करते हैं तो डबल हो जाता है, जैसे रनिंग तो R U N N I N G यानी डबल एन हो जाता है। स्विमिंग तो इसमें डबल एम हो जाता है, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। तुम्हारा बेटा रो रहा है, तो यहाँ पर है तुम्हारा बेटा यानी कि योर सन, व्यक्ति की संख्या एक है इसलिए इज यूज करना है, ये नहीं कि तुम्हारा है योर है तो आर यूज कर देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे your son is weeping या फिर crying. Your son is weeping. वे लोग आम खा रहे हैं, वे लोग यानी कि दे, दे के साथ आपको आर यूज करना है। दे आर ईटिंग और यहाँ पर लिखेंगे मैंगोज, क्योंकि यहाँ पर वे लोग हैं तो आम एक से अधिक जरूर होगा। दे आर ईटिंग मैंगोज। तुम्हारे दोस्त लोग नाच रहे हैं, तो यहाँ पर है दोस्त लोग यानी कि व्यक्ति की संख्या एक से अधिक है, तो यहाँ पर लिखेंगे your friends और एक से अधिक व्यक्ति में आपको आर यूज करना है। Are dancing. Your friends are dancing. वे लोग पतंग उड़ा रहे हैं। उड़ना और उड़ाना दोनों का ही फ्लाई होता है, तो यहाँ पर लिखेंगे they are flying kites. They are flying kites. यहाँ भारी बारिश हो रही है, तो यहाँ पर सेंटेंस को इट से शुरू करेंगे और इट के साथ आपको इज यूज करना है। It is raining heavily, और यहाँ के लिए हियर यूज कर देंगे। ओवर हियर भी आप लिख सकते हैं। It is raining heavily here. वे लोग आपस में झगड़ रहे हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे दे आर फाइटिंग, या फिर आप क्वारेलिंग भी लिख सकते हैं। और आपस में, यानी जब दो लोग आपस में कुछ करते हैं तो ईच अदर का यूज करते हैं और दो से अधिक में वन अनदर का भी यूज करते हैं। लेकिन स्पोकन इंग्लिश में ईच अदर का ही ज़्यादा यूज होता है, लेकिन आपको ऑप्शन में मिले तो ग्रामेटिकली वन अनदर ज़्यादा सही है। They are fighting with one another. आप चाहें तो ईच अदर भी लिख सकते हैं। They are fighting with one another. बच्चे वर्ग में हल्ला कर रहे हैं। हल्ला करना मेक अ नॉइज या फिर शाउट वर्ब का भी आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे बच्चे यानी कि एक से अधिक, the children are shouting in the class. The children are shouting in the class. मेरे पिताजी खाना खा रहे हैं, तो यहाँ पर खाना के लिए आप फूड या मील का यूज कर सकते हैं और खाने के लिए जनरली ईट का यूज होता है, लेकिन इसे थोड़ा और स्टाइलिश बनाने के लिए आप हैविंग का यूज करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे माय फादर, व्यक्ति की संख्या एक है, इज यूज करेंगे, इज हैविंग, भोजन कर रहे हैं यानी कि अपना भोजन कर रहे हैं, आप हिज का भी यूज कर सकते हैं।
his meal. My father is having his meal, having his breakfast, having his dinner. इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। हम लोग सोने जा रहे हैं, तो इसमें दो वर्ब है, एक है जाना, एक है सोना। तो पहले लिखेंगे we are going to sleep, we are going to sleep. उसी प्रकार वह एक कार खरीदने जा रहा है, he is going to buy a car. जैसे मान लीजिए मैं अगले सप्ताह एक कार खरीदने जा रहा हूं, I am going to buy a car next week. तो अभी वह काम हुआ नहीं, भविष्य में होगा। लोग मुझे धमकी दे रहे हैं, तो यहां पर लिखेंगे people are threatening me, people are threatening me. सभी आप पर हंस रहे हैं, तो यहां पर लिखेंगे ऑल आर लाफिंग, आप पर at you, all are laughing at you. वे लोग सिर्फ मजाक कर रहे हैं, तो हंसी मजाक करना इसे किडिंग भी कहा जाता है। तो यहां पर लिखेंगे they are just kidding, they are just kidding. और आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, मैं एक मूवी देख रहा हूं, और यहां पर देखना के लिए वॉच यूज करेंगे, तो यहां पर वॉचिंग हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आज का लेसन आप लोगों को कैसा लगा। और दोस्तों आप लोग सभी मेरे दूसरे वीडियोज को ज़रूर देखिएगा, सभी वीडियोज काफ़ी इंटरेस्टिंग है। खासतौर से आप लोग Tense के प्लेलिस्ट में जाइए या फिर Modal Verbs के प्लेलिस्ट में जाइए। इसके अलावा दोस्तों आप लोग वॉइस के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और Direct और Indirect Speech के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। यदि आप क्लास टेंथ में हैं तो आप लेटर और पैराग्राफ के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, हिंदी निबंध और पत्र के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, और दोस्तों English के बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स के प्लेलिस्ट में आप जा सकते हैं। तो एक बार आप लोग सभी प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट करेंगे। और यदि आप अभी-अभी क्लास टेंथ में पहुंचे हैं तो अभी से ही तैयारी करना शुरू कर दीजिए और मेरे सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। आपके मन में कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे ज़रूर पूछें। आप मुझे टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यूजर आईडी सेम है, All Round Knowledge। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर आईडी वही है जो चैनल का नाम है, All Round Knowledge। साथ ही टेलीग्राम पर भी चैनल का नाम है All Round Knowledge। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day.